नमस्कार। आज हम आपको finance और टेक्निकल दोनों के बारे में जानकारी देंगे। आपने यहाँ देख लिया होगा LED tube light लिखा है। कल मैं एक दुकान गया तो उसने पुरानी वाली ट्यूबलाइट लगा रखी थी। हमने पूछा उससे कि एलईडी में क्यों नहीं बदला, तो बोला साहब बहुत खर्चा होता है, जब ये ख़राब हो जाएगी तो हम लगाएंगे। तो उसको मैंने डिटेल में समझाया कि नहीं नहीं भाई तुरंत बदलो। तो जो मैंने उसको बताया आज मैं आपको ठीक से बताता हूँ। क्या होता है, जब हम कोई मनी इन्वेस्ट करते हैं तो हम चाहते हैं इन्वेस्ट करने के बाद हमें उसमें प्रॉफिट हो या हमें वो पैसा किसी तरह वापस मिले। तो finance में उसी से एक टर्म है संबंधित, उसको बोलते हैं payback period. Payback period वो पीरियड होता है कि जितना मनी हम लगाएं वो पूरा का पूरा मनी या पैसा एज ए प्रॉफिट कितने समय में वापस आ जाता है, उसको बोलते हैं payback period. मैं आपको दो उदाहरण देता हूं। पहला उदाहरण है, मान लीजिए आपने मनी इन्वेस्ट किया एक हजार रुपया, ठीक है, और saving पर ईयर या प्रॉफिट पर ईयर आपको होता है पाँच सौ रुपया। तो payback period होता है ये एक हजार बटा पाँच सौ, दो साल। तो payback period हुआ दो साल। आपने एक हजार रुपये खर्चा किए, हर साल आपको पाँच सौ रुपये का प्रॉफिट या saving हुई, तो दो साल में पूरा पैसा वापिस आ जाएगा ना। इसको बोलते हैं payback period. जब लोग हम लोग बड़े-बड़े प्रोजेक्ट करते हैं तो ये कैलकुलेशन जरूर होता है कि हम इतना रुपया लगा रहे हैं तो इतना रुपए का प्रॉफिट या पैसा कितने दिनों में वापस आएगा, हमारा payback period कितना होगा। अब हम आपको एक दूसरा example देते हैं। अभी हमने सालाना कैलकुलेशन किया था, अब हम महीने का करके दिखाएंगे। मान लीजिए आपने मनी इन्वेस्ट किया सौ रुपया और saving, या हमने saving लिखा है, प्रॉफिट भी हो सकता है, प्रॉफिट या saving पर मंथ होता है आपको पाँच रुपया।
तो Payback period कितना होगा? सौ बटा पाँच। ये हो गया बीस मंथ। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप सौ रुपये इन्वेस्ट करें और आपको हर महीने पाँच रुपये का प्रॉफिट या saving हो तो बीस महीने में आपको पूरा पैसा वापिस आ जाएगा। तो आपका Payback period हुआ ट्वेंटी मंथ। ये कैलकुलेशन हर प्रोजेक्ट में होता है, आपको भी घर में करना चाहिए। अब हम एक LED tube light का Payback period डिटेल में कैलकुलेट करके आपको दिखाएंगे। मान लीजिए कि एक LED tube light की कॉस्ट है तीन सौ रुपये। मैंने अभी कुछ दिनों पहले तीन सौ रुपये में खरीदी थी। अब है saving in power of one tube light. ये tube light लगाने से एलईडी वाली पावर में कितनी saving होती है उसका कैलकुलेशन है ये। मान लीजिए पहले 40 वाट की tube light लगी थी, जो चौक वाली tube light आती है वो 40 वाट की होती है। तो पहले 40 वाट की थी, अभी हमने 20 वाट की लगा दी, तो कितना हमें बचत हुई? 40 माइनस बीस, तो 20 वाट की हमें पावर की बचत होगी एक tube light लगाने में। हमारी जो एक tube light है वो एक दिन में 10 घंटे यूज होती है। ये मैंने एक दुकान का कैलकुलेशन किया है, दुकान में 10 से ज़्यादा भी यूज होती होगी, अगर घर है तो ये टाइम कम होगा। तो फ़िलहाल हम 10 घंटे लेकर चलते हैं कि ये जो LED tube light है वो एक दिन में हम 10 घंटे प्रयोग करते हैं। तो saving in monthly unit कितना आएगा? मैंने एक वीडियो भी बनाया था मंथली यूनिट कैलकुलेट करने का, उसी तरह यहाँ भी कैलकुलेशन है। saving इन पावर है 20 वाट, एक tube light से हम 20 वाट की पावर बचा रहे हैं, तो ये 20 वाट हो गया। ये वाला क्या है? saving है, और रोज हमारी 10 घंटे चलती है और महीने में 30 दिन होते हैं, तो 20 वाट गुणा 10 घंटे गुणा 30 दिन डिवाइडेड बाई 1000, ये आ जाएगा सिक्स यूनिट। इसको सिक्स किलो वाट हावर भी बोलते हैं। तो आपको एक ट्यूबलाइट लगाने में चौक वाली ट्यूबलाइट की जगह रोज़ दस घंटे प्रयोग करें तो एक महीने में छः यूनिट या छः किलो वाट आवर बिजली की बचत होगी। अब हम पैसा कैलकुलेट करेंगे कि कितना बचेगा। अब मान लीजिए बिजली का खर्चा है पाँच रुपया पर यूनिट। ये सब जगह अलग अलग होता है, अधिकतर जगह पाँच रुपये से ज़्यादा ही होगा, हम खुद ही पाँच से ज़्यादा देते हैं, मगर हमने सिंप्लीफिकेशन के लिए पाँच रुपये ले लिया है। तो अगर पाँच रुपये पर यूनिट है तो saving इन बिल कितना आएगा? छः यूनिट गुणा पाँच रुपया, तो पाँच रुपया गुणा छः यूनिट तीस रुपये आ गए। ये क्या था? छः यूनिट मंथली में saving थी, तो ये क्या आएगा आपका हर महीना तीस रुपया बचा। एक ट्यूबलाइट लगाने में हर महीने आपको तीस रुपए की बचत होगी। अगर बिजली का बिल के दाम है पाँच रुपया पर यूनिट और दस घंटा रोज आप चलाते हैं, तो Payback period कितना हो गया? आपने तीन सौ रुपये खर्चा किए थे और आपको तीस रुपया saving हो रहा है बिल में। ये पर मंथ है saving, ये मंथली कैलकुलेशन है। तो तीन सौ रुपये divided by thirty saving ten month, तो दस महीने में आपका पूरा वापिस आ जाएगा। आपने तीन सौ रुपये खर्चा किए LED tube light लगाने के, रिप्लेस करने के, चौक वाली को हटाकर आपने ये लगाई है, तो आपको महीने में तीस रुपये की बचत हुई, तो दस महीने में आपको पूरा पैसा निकल आया ना। इसको बोलते हैं Payback period टेक्निकल टर्म में। आप finance भी सीख लीजिए थोड़ा। जो बड़े बड़े बजट होते हैं, बड़ी बड़ी कंपनियां होती हैं, वो ये बहुत कैलकुलेट करती हैं। वो कोई भी मशीन लगाती हैं तो देखती हैं कि उससे हमारी बचत कितनी होगी। अब हमने उस दुकानदार को समझाया कि भाई देखो, आप ये चौक वाली ट्यूबलाइट निकाल दो और एलईडी वाली लगा दो तो आपको तीन सौ रुपये खर्चा होंगे एक ट्यूबलाइट में, और ये पूरा पैसा आपका दस महीने में वापस आ जाएगा, और उसके बाद जो हर महीने बचत होगी वो फ्री होगी, आपको फ़ायदा ही फ़ायदा है, आप इंतज़ार क्यों कर रहे हो। फिर उसने उसी समय हमारे सामने हमको ले जा कर के एक ट्यूबलाइट खरीदी और कहा कि मैं लगवा लूँगा।
अब अगर आप ये ट्यूबलाइट घर में रिप्लेस कर रहे हैं, पहले चौक की थी, अब एलईडी लगा दी, तो tubelight use per day for घर में दस घंटे नहीं यूज होती होगी, थोड़ा कम यूज होती होगी, मान लीजिए पाँच घंटे यूज होती है। तो जब ये आधे टाइम यूज होगी तो यहाँ आधी बचत होगी, यहाँ भी आधी बचत होगी, और ये दस का बीस महीने हो जाएगा। मतलब अगर आप पाँच घंटे यूज करेंगे तो दस की जगह बीस महीने में तीन सौ रुपये वापिस होंगे। बीस महीने कितना होता है? एक साल आठ महीने। तो एक साल आठ महीने में आपको पूरा पैसा वापस मिल जाएगा। उसके बाद फिर जो बाकी बचत होगी हर महीना वो मुफ्त की हो गई। तो आप घर में भी अवश्य लगाएं और घर वालों को बताएं आप कि हमारा Payback period कितना महीने है। आपने बड़े बड़े शहरों में देखा होगा कि बाईपास सड़क होती है, कहीं कहीं उसको रिंग रोड बोलते हैं, और वहाँ टोल कलेक्ट करते हैं। वो क्यों करते हैं? Payback period की वजह से। वो हिसाब लगाते हैं कि हमने इतना रुपया खर्चा हुआ, इतने साल में हमें पैसा वापस मिलेगा, मतलब Payback period हमारा इतना होना चाहिए, तो हर गाड़ी से हमें इतना वसूलना है। उस हिसाब से वो कैलकुलेशन होता है। पहले Payback period कैलकुलेट करते हैं कि पर गाड़ी के हिसाब से कितना होगा, तब वो देखते हैं कि प्रोजेक्ट हम करें या ना करें, इसमें नफ़ा है या नुकसान है, या फिर सोशल सर्विस करनी है। बहुत से लोग कोई बिजनेस करते हैं या दुकान खोलते हैं या कोई फैक्ट्री लगाते हैं तो उसमें कुछ पैसा लगाते हैं, एक लाख, दो लाख, पाँच लाख, दस लाख। तो वो चाहते हैं कि जो पैसा लगाया वो वापस आ जाए प्रॉफिट के तौर पर। हम मान लीजिए किसी ने पाँच लाख रुपए लगाए और हर साल उसे एक लाख का प्रॉफिट हो रहा है, तो Payback period कितना होगा? पाँच बटा एक, पाँच साल। पाँच साल में उसका पूरा पाँच लाख वापस आ जाएगा, तो उसको बोलते हैं Payback period. ये कैलकुलेशन करीब करीब सभी लोग करते होंगे, लेकिन उनमें कुछ को मालूम होगा, कुछ को नहीं मालूम होगा कि ये जो पाँच साल आया या जो भी आए वो है Payback period. अब आज यहीं समाप्त करते हैं।